Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। मस्त होना भी चाहिए, पढ़ाई मस्त चल रही होगी। नया साल आ चुका है तो उम्मीद है इस नए साल में बहुत सारा सोचा होगा आपने अपनी लाइफ के बारे में, और उसकी शुरुआत कहाँ से होती है? पढ़ाई से। तो पढ़ाई तो करनी ही है, बिना पढ़ाई के कुछ होना नहीं है। तो चलो हम लोग भी स्टार्ट करते हैं नया chapter, chapter number five, drugs acting on central nervous system. इसका लेक्चर नंबर वन है। तो नाम से समझ में आ रहा है कि ऐसे ड्रग्स जो हमारे central nervous system के ऊपर काम करने वाले हैं। क्या होता है central nervous system? बहुत से बच्चों को पता होगा, कुछ लोगों को नहीं पता होगा, तो आओ देखते हैं। अच्छा, central nervous system के ऊपर बहुत सारे ड्रग्स काम करते हैं, उनमें एक है anaesthetics. Anaesthetics सुना होगा, जो बेहोशी के लिए, सुन्न करने के लिए दवाएं काम में आती हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? Anaesthetics कहते हैं। क्लियर है? चलें आगे स्टार्ट करते हैं। तो समझते हैं हम लोग जरा drugs acting on central nervous system, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। ठीक है, क्या लिखा हुआ है? केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। जो लोग हिंदी में पढ़े हुए बच्चे हैं उनके लिए थोड़ा सा लिख दिया मैंने। तो नर्वस सिस्टम होता क्या है? What is a nervous system? क्या है ये nervous system? Part of animal body. It is nervous system is the part of an animal body. किसी भी एनिमल बॉडी का वो पार्ट है, वो हिस्सा है डैट कोऑर्डिनेट, जो कि तालमेल बैठाने में काम करता है। मैं क्या बोल रहा हूं, मेरे जैसे मैं अभी बोल रहा हूं, मेरे क्या एक्सप्रेशन आने चाहिए, ठीक है। मैं चल रहा हूं तो मैं गिर ना जाऊं। आ, देखा होगा कि जब आदमी ड्रिंक कर लेता है, पी लेता है, तो चल नहीं पाता है। क्या वजह हो जाती है? एक्चुअली होता क्या है, उसका कोऑर्डिनेट, तालमेल बिगड़ जाता है, उसके दिमाग का सोचने की क्षमता बिगड़ जाती है कि कदम यहां रख रहा हूं तो कहां बैलेंस करना है। That's why यहां लिख दिया है कोऑर्डिनेट मींस तालमेल, ठीक है ना। आ, क्या बोल रहा है? The nervous system is the part of an animal's body that coordinate its behaviour. क्या करता है? उसके बिहेवियर को कोऑर्डिनेट करता है, तालमेल। जैसा मेरा अभी बिहेवियर क्या है, मेरा पढ़ा रहा हूं मैं, इसको पूरा कोऑर्डिनेट करेगा। मैं क्या सोच रहा हूं, क्या बोलना है, मेरे हाथ कैसे एक्शन ले रहे हैं, ये सारे बिहेवियर को क्या कर रहा है, ये कोऑर्डिनेट कर रहा है। And transmit signals between different body areas, और डिफरेंट बॉडी एरियाज के बीच में सिग्नल्स को ट्रांसमिट कर रहा है, ठीक है ना। प्रेजेंट टाइम पे मैं बोल रहा हूं, मैं अपनी आवाज भी सुन रहा हूं, अपनी आवाज को सुन करके ही मैं कोई एक्शन ले रहा हूं कि अच्छा मैंने ये शब्द बोल के खत्म कर दिया, अब मेरे को अगला शब्द बोलना है। तो ये सारी चीजें जो होती हैं ये कौन करवाता है? नर्वस सिस्टम करवा रहा है। बात क्लियर होगी? यानी कि ओवरऑल अगर आप कोई काम कर रहे हो तो उसमें आपका नर्वस सिस्टम काम कर रहा है, बिना उसके आप कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं? वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स वो जानवर हैं जिनका वर्टिब्रे पाया जाता है। क्या होता है ये वर्टिब्रे? वर्टिब्रे को मोटा मोटा समझ सकते हो, जिन लोगों की बैकबोन होती है। क्या होती है? बैकबोन, या इसको हम लोग कह सकते हैं रीढ़ की हड्डी।
रीढ़ की, जिन जानवरों की रीढ़ की हड्डी होती है उनको हम लोग कह सकते हैं वर्टिब्रेट। इन वर्टिब्रेट्स, रीढ़ की हड्डी सांप, मछली, मेंढक, हम, ठीक है, जितने भी जानवर हैं, consist of two main parts. Vertebrates के अंदर नर्वस सिस्टम के दो मेन पार्ट होते हैं। इट मतलब nervous system, the central nervous system जिसको हम बोलते हैं सीएनएस, ठीक है, इसके अंदर ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, हमारा ब्रेन और ब्रेन से टच करता हुआ बैकबोन के अंदर से जाता हुआ कौन है, spinal cord. And the peripheral. अब पेरिफेरल क्या होता है? पेरिफेरल मतलब, आ, जो हमारे सेंटर में ना होकर के साइड में, जैसे हमारे हाथ की उंगलियां वगैरह हैं, ये सब चीजें जो कंट्रोल हो रही हैं या ये जो एक्शन कर रही हैं। पेरिफेरल मतलब होता है बाहरी। पेरिफेरल का मतलब क्या लिख सकते हो यहां पर, बाहर की तरफ, और जो बाहरी हिस्सा होता है, क्या होता है, बाहरी हिस्सा होता है। इसकी जो एक्चुअली, एक्चुअल में जो इंग्लिश है वो है बाहरी हिस्सा, तो वो आता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। वो नर्वस सिस्टम जो हमारे बाहरी हिस्सों को, एक हमारा सेंटर पार्ट है बॉडी का, एक हमारा ये बाहरी पार्ट है ना, ये टांग, ये हाथ, ये बाहरी पार्ट है, ठीक है, जो इनको कंट्रोल करेगा वो क्या कहलाएगा, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो फिलहाल उसकी बात भी करेंगे हम लोग। फिलहाल जो हमारा टॉपिक है वो किस पे रहने वाला है, फिलहाल हमारा जो टॉपिक है वो है central nervous system. तो उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ गया होगा। अब central nervous system जो समझ में आ जाएगा, अच्छा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, इसके ऊपर असर करने वाली दवाइयां ये पढ़ने जा रहे हैं, मजा आएगा। मजा तो आना ही है ना, जब चीजें समझ में आएंगी तो मजा आएगा। ठीक है, देखते हैं आगे, थोड़ा सा और समझ लेते हैं इसको। central nervous system काम कैसे करता है central nervous system. तो central nervous system उम्मीद है मैं समझते होंगे सब लोग, एक सेल खास तरह के पाए जाते हैं जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूरॉन सेल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, न्यूरॉन सेल्स। सुना होगा, देखा होगा इस टाइप से। ये मेन सेल बॉडी होती है, बीच में ये एक्सॉन है, ठीक है ना, ये डेंड्राइट्स होते हैं, रिसीव करते हैं मैसेज फ्रॉम अदर सेल्स, ठीक है ना। ये उसके ऊपर मोटी मोटी कवरिंग होती है, इसको माइलिन शीथ कहते हैं, ठीक है। यहां से इस तरीके से जो मैसेज आ जाता है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल के तौर पे फिर आगे आगे पहुंचता है। अच्छा, एक सेल से मैसेज आया, यहां पहुंचा, देखो यहां पहुंचा। अब यहां पर जो दूसरा सेल होता है उसके डेंड्राइट्स आके मिले होते हैं, और फिर ये जो इसके जो एंड पॉइंट होते हैं, यानी कि मैं इसकी बात करूं, इसके जो ये एंड पॉइंट है, ठीक है ना, ये इसका एंड पॉइंट ये दिखा रखा है। सिग्नल आता है, ये जो होते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्टिक वेसिकल, इसके अंदर केमिकल भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, केमिकल भरा हुआ है। इस केमिकल को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर मॉलिक्यूल। ये जो इनके अंदर केमिकल भरे हुए हैं क्या कहलाते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर मॉलिक्यूल्स। जब सिग्नल आते हैं तो ये साइनेप्टिक वेसिकल नीचे की तरफ आते हैं और मेम्ब्रेन से फ्यूज हो जाएंगे, चिपक जाएंगे और फट जाते हैं। फ्यूज होकर फट जाते हैं। ये जो न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल है ये यहां से निकल करके इस गैप में आ जाता है। बहुत छोटा गैप होता है, ये हमको ऐसे दिख भी नहीं सकता है। ये केमिकल जैसे आगे आता है तो अगले सेल के पास ये क्या है, आयन चैनल रिसेप्टर, रिसीवर्स होते हैं। अच्छा केमिकल आ गया है, मैसेज आ गया है, हमको आगे भेजना है। क्या कह रहा है रिसीवर? अच्छा तुम आ गए, इतने सारे केमिकल आ गए, मैसेज आगे भेजना है। फिर ये आगे भेजता है, ये आगे, आगे वाला जो ये होगा ये आगे भेजेगा, ये उसके आगे भेजेगा। इस तरह से मैसेज बहुत जल्दी सेकंड्स ऑफ सेकंड में खटाखट खटाखट। अब इमेजिन कर सकते हो कि ये केमिकल का यहाँ बीच में आना और सिग्नल आगे भेजना कितना फास्ट होगा। इसको ऐसे इमेजिन लगाओ, तुम कहीं और देख रहे हो, धीरे से तुमने कोई गर्म प्रेस कर रहे हो, गर्म प्रेस पे हाथ छू लिया, हाथ का टच करना, उंगली में गर्म लगना, वो मैसेज गया ब्रेन में, ये सारी प्रोसेस हुई। फिर ब्रेन से वापस मैसेज आया, यही सारी प्रोसेस हुई। और यहां की जो मसल्स थी वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और तुम्हारा हाथ हटवा देती हैं, तुमको पता भी नहीं चलता और तुम्हारा हाथ हट जाता है। इतना फास्ट ये वर्क हो रहा है। बस तो समझना क्या था, इसी प्रोसेस को अगर रोक दिया जाए, यानी कि ये दवाइयां क्या करेंगी, इस प्रोसेस को स्टॉप कर देंगी। जैसे ये प्रोसेस स्टॉप होगी, सिग्नल्स का आना जाना बंद हो गया, सिग्नल का आना जाना बंद हो जाएगा तो क्या अगर मेरा हाथ किसी गर्म चीज पर रखा हो तो रखा रहेगा, क्यों? सिग्नल जा ही नहीं रहा। मेरे को यहाँ पे जो मेरा हाथ जल रहा है, वो जो पेन हो रहा है, उस पेन, वो दर्द मेरे दिमाग में जा ही नहीं रहा है, रखा हुआ मेरा हाथ। बात समझ में आ रही है? तो अल्टीमेटली काम कैसे कर रहे हैं ये, इन सेल्स के थ्रू, इन केमिकल्स के थ्रू। तो ये दवाइयां क्या करेंगी, इन केमिकल्स के, जो केमिकल का आना है या जो इनका मैसेज का जाना है उसको क्या कर देगी, रोक देगी। मोड ऑफ एक्शन मैं तो बता दूं तुम लोगों को बच्चों, मोड ऑफ एक्शन अपने कोर्स में इस बार नहीं है, क्लियर है। मोड ऑफ एक्शन समझने के लिए आप लोग चाहो तो एक्स्ट्रा में पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। अगर जरूरत पड़ेगी किसी टॉपिक को डिटेल में समझाने के लिए तो मोड ऑफ एक्शन उसका मैं बताऊंगा, बट मोड ऑफ एक्शन अपने कोर्स में नहीं है। मैं इतना एक्सप्लेन कर दूंगा कि टॉपिक तुम्हारा इंटरेस्टिंग बना रहा है कि अच्छा ये चीजें ऐसी हैं। मोड ऑफ एक्शन अपने सिलेबस में नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। It is a part of nervous system consist of brain and spinal cord, ठीक है। आवर ब्रेन यूजेस नर्व, किसका इस्तेमाल करता है? इनको हम लोग न्यूरॉन्स को क्या बोलते हैं, नर्व्स बोलते हैं। टू सेंड मैसेज, ये मैसेज भेजते हैं। To rest of your body, जो बाकी की बॉडी है उनको क्या भेजते हैं, मैसेज भेजते हैं। Each nerve has a protective outer layer called myelin sheath. ये जो देख रहे हो माइलिन शीथ, ये होती है इसके पास। Myelin insulate the nerve and help the message get through. Myelin help करती है नर्व को प्रोटेक्ट करके रखती है और इसके अंदर से होता हुआ, इसके अंदर से भी जाते हैं कई बार, जब माइलिन शीथ होती है तो मैसेज है ना ऐसे जंप करके भी जाता है। ये प्रोसेस अभी अपने कोर्स में नहीं है। तो माइलिन शीथ की वजह से कहीं ना कहीं जो मैसेजिंग प्रोसेस है वो फास्ट हो जाती है। क्या हो जाती है? फास्ट हो जाती है। यहां पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल देखो, एक चीज क्लियर बता दूं, सेल के अंदर मैसेज इलेक्ट्रिकल सिग्नल के तौर पर जाता है, जब एक सेल दूसरे सेल को देता है तो ये केमिकल सिग्नल के तौर पर जाता है। इस चीज को, ये जो एक सेल से दूसरे सेल की तरफ सिग्नल जाने की प्रोसेस है, ये जो गैप है, इसको हम लोग कहते हैं साइनेप्स। क्या कहते हैं? साइनेप्स कहते हैं। क्लियर है बातें? तो ओवरऑल ये दवाइयां क्या करने वाली है, हमारे इसी सेंसेशन को खत्म कर देने वाली हैं। जैसे कि मान लो हमारा ऑपरेशन हो रहा है, हाथ में कट लगना है, तो ये जो पेन है ये हमारे दिमाग में जाएगा ही नहीं, हम हिलेंगे डुलेंगे नहीं और डॉक्टर्स अपना प्रोसीजर जो ऑपरेशन है वो इजीली कर पाएंगे। क्लियर है बातें? क्लियर हो गई नर्वस सिस्टम? चलें आगे। ओके, आगे देखते हैं anaesthetics. An anaesthetic is a drug. Anaesthetic क्या होते हैं? ठीक है, एनेस्थेटिक एक ड्रग है या कह लो एक एजेंट है डैट प्रोड्यूस, जो पैदा करता है कंप्लीट, पूरा या आधा आधा, थोड़ा थोड़ा, कंप्लीट या पार्शियल लॉस ऑफ सेंसेशन और फीलिंग। यानी कि या तो फीलिंग्स और सेंसेशन मतलब समझते हो ना, सेंस करना, सेंसेशन मतलब किसी चीज को सेंस करना, छू रहे हैं, सुन रहे हैं, सूंघ रहे हैं, ये सारे क्या हैं, सेंसेस हैं। इनको या तो पूरी तरीके से लॉस कर देगा, है ना, जो लोग बेहोश हो जाते हैं उनको कुछ समझ में नहीं आता, ना बदबू ना खुशबू ना कट लगना ना कुछ, या पार्शियल। पार्शियल केस में हम लोग पार्शियल मतलब कुछ, पार्शियल मतलब कुछ, कुछ की बात कहाँ आती है, जैसे मान लो तुमको दांत उखाड़ना है तो केवल इतना हिस्सा हमारा सुन्न हो जाएगा, है ना, पूरी बॉडी को सुन्न करने की जरूरत नहीं है। आजकल बड़े-बड़े ऑपरेशन, हार्ट ऑपरेशन भी आजकल पूरी बॉडी को बेहोश करके नहीं किए जाते हैं। आंख का ऑपरेशन हो रहा है, केवल आंख का इतना हिस्सा क्या करता है, सुन्न कर दिया जाता है और पेशेंट हमारा अवेयर रहता है आसपास क्या हो रहा है और वो होश में रहता है, केवल उस बॉडी का उतना हिस्सा सुन्न होकर के ऑपरेशन वगैरह हो जाता है। That is called partial loss. कुछ बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो अगर हम बात करें anaesthetics की, ऐसी दवाइयां जो हमारे लॉसेस को, हमारे फीलिंग्स को, हमारे सेंसेशन को खत्म करती हैं, चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, फोर मेन कैटेगरीज, ठीक है। तो कह रहा है there are four main categories of anaesthesia used during surgery and other procedure. अच्छा, अदर प्रोसीजर, कुछ लोग सोच रहे हो कि सर्जरी के अलावा कहाँ इस्तेमाल किया जाता है। तो देखो बच्चों, कई बार ऐसा होता है कि जैसे मान लो हमारे पेट के अंदर कुछ क्या कहते हैं पाइपिंग वगैरह डालनी है, एनेस्थीसिया डालना है, ओ सॉरी एनेस्थीसिया बोल रहा हूँ, स्पेक्ट्रो एंडोस्कोपी करनी है, तो पाइप जब पेट के अंदर से होता हुआ जाता है तो कई बार थोड़ा पेन वगैरह होता है। तो उस केस में भी कई बार कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि हम लोग डायग्नोस करने के लिए ये दवाइयाँ देते हैं जिससे कि जो पेन हो थोड़ा पेशेंट को वो कम हो, ठीक है, उससे वो ईजिली डायग्नोस करने में, जांच करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो ये आते हैं अदर प्रोसीजर।
तो चार कैटेगरी कौन सी है? General anaesthesia, work on whole body. General शब्द से समझ जाना, जनरल बोल रहा हूं मतलब पूरी बॉडी के ऊपर काम करेगा। You lose, you lose consciousness, तुम बेहोश हो जाओगे। कॉन्शियस, कॉन्शियसनेस, कॉन्शियसनेस मतलब चेतन या चेतना, है ना। जिन हम लोग जब होश में होते हैं तो हमको हर चीज़ का सेंस है। तुम ये खो दोगे, यानी कि एक तरह से मरे हुए के बराबर हो जाते हो। कॉन्शियसनेस खो गए हो, कोई तुम्हें काट रहा है, कोई तुम्हें चुभा रहा है, कोई पास में बदबू है गंदी, तुम्हें फर्क नहीं पड़ेगा। लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, पूरी की पूरी बॉडी, होल बॉडी, पूरी बॉडी। अगर ऐसा कोई मेडिसिन काम कर रही है जो पूरी बॉडी को बेहोश कर दे, पूरी बॉडी को सेंसलेस कर दे, तो उस एनेस्थीसिया को हम लोग क्या कहेंगे? General anaesthesia. Regional, regional मतलब समझते हो ना, रीजन होते हैं, एक south region, Lucknow region, Delhi east region, west, west region, यानी कि हिस्से, यानी कि only a part of your body, body का एक खास हिस्सा बिकम नम्ब। नम्ब जिन लोगों को नहीं पता वो लिख लें, इसका मतलब होता है सुन्न कर देना या सुन्न होना। But patient become aware, aware मतलब जगा हुआ होना। पेशेंट कैसा रहेगा? जगा हुआ रहेगा, बट उसका वो पार्ट, मान लो हाथ का ऑपरेशन चल रहा है, हाथ सुन्न हो जाएगा। आ, देखा ही होगा सब लोगों ने, सबके घरों में कहीं ना कहीं चाचा ताऊ में या रिश्तेदारी में कहीं ना कहीं डिलीवरी वगैरह हुई होंगी, तो जिन लेडीज़ की डिलीवरी होती है उनका जो आ, वेस्ट के नीचे का हिस्सा होता है इंजेक्शन लगा के सुन्न कर दिया जाता है और फिर सर्जरी कर दी जाती है और उनको पता भी नहीं चलता है। क्लियर है बातें? क्लियर? ओके। सेडेशन, सेडेशन मतलब patient become drowsy but able to talk. जैसे कि आप जब बहुत ज़्यादा नींद में होते हो तो आप चल फिर तो सकते हो लेकिन सोचने की क्षमता नहीं होती बहुत ज़्यादा आपकी ना, ड्राउजीनेस से आता है, तो वही चीज़ है। तो कई बार सेडेशन के लिए भी इस्तेमाल होता है। पेशेंट बिकम ड्राउजी, सोया सोया सा, बट एबल टू टॉक, बात करने की हालत में हो ना, नींद में आप बात कर लेते हो लेकिन कुछ काम करने की क्षमता में नहीं होते हो, that is called sedation. Local anaesthesia, local मतलब बहुत ही छोटा हिस्सा, जैसे कि दांत का बताया मैंने कि दांत के आसपास इंजेक्शन लगा के इतना हिस्सा सुन्न कर दिया और दांत को निकाल लिया, that is called local. Sedation भी पूरी बॉडी पे होता है। इट नंब सुन्न कर देता है a small area and patient are alert and awake. But जो पेशेंट होता है वो अलर्ट होता है, यहाँ भले सुन्न हो गया, कुछ काम होगा तो कर सकता है और बोल सकता है, समझ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने फोर मेन कैटेगरी एनेस्थीसिया की डिवाइड कर रखी है कि किस तरीके से हम इनको डिवाइड कर सकते हैं उनके मोड ऑफ एक्शन पे, कि वो काम कहां पर और कैसा कर रहे हैं। क्लियर है?
फोर स्टेजेस, जब हम एनेस्थीसिया देते हैं तो ये स्टेजेस आती हैं हमारे कब, ये आती है हमारी जनरल एनेस्थीसिया में, जनरल एनेस्थीसिया में, क्योंकि जनरल एनेस्थीसिया में क्या होता है, पूरी बॉडी हमारी सो जाती है, बेहोश हो जाती है। तो चार स्टेजेस जो हैं ये हमारी जनरल एनेस्थीसिया की हैं, किसी और की नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो पहली स्टेज है एनाल्जेसिया, यानी कि सबसे पहले आपको दर्द होना बंद हो जाएगा। जैसे ही आपको दवा दी जाएगी आपके अंदर क्या होगा, दर्द होना बंद हो जाएगा, कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। This stage start when you take medicine. जैसे ही तुम मेडिसिन लेते हो वैसे ही ये स्टेज स्टार्ट हो जाती है एंड एंड्स विथ, और खत्म होती है, एंड हो जाती है with the beginning of loss of consciousness. और जैसे ही आप अपना होश खोने लगते हो वैसे ही इस स्टेज का अंत हो जाता है। यानी कि इस स्टेज का मेन काम है आपको दर्द से निवारण कर देगी और आप बेहोशी की हालत में जाना शुरू कर देते हो। सेकेंड स्टेज है डेलीरियम या एक्साइटमेंट। डेलीरियम मतलब होता है एक तरह से कि आप एक तरह से कैसा ड्राउजीनेस, नींद वाली अवस्था आ जाती है। ठीक है, कैसी अवस्था आ जाती है, नींद वाली। This stage start with the loss of consciousness. आपका कॉन्शियसनेस क्या होता है, कॉन्शियसनेस uh, खत्म होने मतलब लॉस होना शुरू हो जाती है, बट बॉडी रिस्पॉन्ड रिफ्लेक्सिवली। यानी कि यहाँ पर हम कह सकते हैं जैसे हम सो रहे हैं, हमें नहीं पता आसपास क्या हो रहा है, लेकिन कोई अगर आपको चुभा दे अचानक से आकर के या मच्छर काट ले आकर के, तो आप ऐसे करके हाथ मार देंगे या कुछ कर देते हैं। बात समझ में आ रही है? आप सो रहे हैं, आपको नहीं पता, मच्छर आके काट रहा है और आपने ऐसे हाथ चला दिया, आपको तो नहीं पता, लेकिन आपको दर्द हुआ तो आपकी बॉडी ने अपने आप क्या किया, रिस्पॉन्ड किया। इसी बात को कहते हैं रिस्पॉन्ड रिफ्लेक्सिवली। लिख लो, आप होश में होश में रिएक्ट नहीं कर रहे हो, आप होश में कोई हरकत नहीं कर रहे हो। जो हरकत कर रहे हो वो इसलिए कर रहे हो कि आपकी बॉडी के साथ कोई छेड़छाड़ की जा रही है, काटा जा रहा है, उसको चुभाया जा रहा है, तो अपने आप बॉडी उसको क्या करती है, रिएक्ट करती है। आप बेहोश तो हो लेकिन आप रिएक्ट करने की अवस्था में हो। ये होती है stage number two. Stage number three आती है, इसको कहते हैं सर्जिकल एनेस्थीसिया। देखो अगर याली स्टेज है, डॉक्टर अगर आपको कट करने की कोशिश करेगा तो आपका हाथ पैर चलेंगे, डॉक्टर अपना काम सही से नहीं कर पाएगा। तो तीसरी स्टेज आती है सर्जिकल एनेस्थीसिया। इसमें क्या हो जाएगा, आप ये रिस्पॉन्ड करना भी बंद कर देंगे, आप ये एक्टिविटी करना भी बंद कर देंगे, पूरी तरीके से अनकॉन्शियसनेस हो जाते हो और पैरालिसिस ऑफ रिफ्लेक्सेस, जो आपके रिफ्लेक्सेस हैं, आपकी एक्टिविटी है करने की, वो सब पैरालाइज हो गई, बेकार हो गई, खत्म हो गई। ठीक है, आप काटो पीटो, आप उसको रिएक्ट नहीं कर सकते हैं। ऑल यहां होना चाहिए था, all surgical procedure carried out in this stage, सारी की सारी जो सर्जिकल प्रोसेस हैं वो इस स्टेज में होती हैं। लेकिन अगर कभी गलती से डोज बढ़ गई, ओवरडोज हो गया, तो होता क्या है, हमारे ब्रेन में एक पार्ट पाया जाता है मेडुला।
मेडुला है ना, ब्रेन के अंदर होता है, वो पैरालाइज कर जाएगा। अगर ये पैरालाइज कर गया यानी कि काम करना बंद कर दिया, यहां पर होते हैं हमारे रेस्पिरेटरी सेंटर और कार्डियोवास्कुलर, हार्ट को जो प्रॉपर बीट करवाता रहे और हमको सांस अपने आप हम सांस लेते रहें, ये सेंटर कहाँ होता है? मेडुला में होता है। अगर अवस्था यहां पहुंच गई तो ये सेंटर काम करना बंद कर देगा, हार्ट धड़केगा नहीं, सांस हम लेंगे नहीं और डेथ हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? This stage should be avoided, इस स्टेज को अवॉइड करना चाहिए। बहुत मुश्किल हो जाता है अगर यहाँ पे कोई पेशेंट पहुंच गया तो उसको फिर कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। Because there is depression, depression मतलब ये सेंटर डिप्रेस हो जाएगा, बेकार होने लगता है, ठीक है, काम करना बंद करेगा। कार्डियोवास्कुलर और रेस्पिरेटरी सेंटर डिप्रेस हो जाएंगे, कौन से? कार्डियोवास्कुलर और respiratory centre, which may lead to death, death हो जाएगी। पेशेंट ऑपरेशन से तो नहीं मरा बट बेचारा एनेस्थीसिया से मर गया। बात समझ में आ रही है? कई बार ऐसे हॉस्पिटल में हो जाते हैं और इसीलिए पहले साइन करवाए जाते हैं कि अगर गलती हो जाए डॉक्टरों से तो उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता है। बात क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। अब थोड़ा सा देखते हैं क्लासिफिकेशन। बच्चों क्लासिफिकेशन अपने कोर्स में है, ठीक है, क्लासिफिकेशन अपने कोर्स में है, तो देखते हैं क्या है क्लासिफिकेशन ऑफ जनरल एनेस्थीसिया या general anaesthetic on the basis of route of administration. पहला क्लासिफिकेशन हम देख रहे हैं कि हम उसको किस तरीके से देते हैं पेशेंट को, खिलाकर, नस में डालकर, सुंघाकर या किस तरीके से। तो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन मेरे ख्याल से सब लोग समझते होंगे किस तरीके से मेडिसिन ली जा रही है। तो अगर हम बात करें तो पहला है इन इनहेलेशनल, क्या है? इनहेलेशनल। विक्स इनहेलर सुना है? विक्स, विक्स इनहेलर तो सुंघाकर, यानी कि जब किसी दवा को, आ, इसको एनेस्थीसिया को सुंघाकर दिया जाएगा तो क्या वर्ड लग जाएगा? इनहेलेशनल, इनहेलेशनल, ठीक है। ये फर्दर दो टाइप के होते हैं, एक गैस होता है और एक होता है वोलेटाइल लिक्विड। होता लिक्विड है लेकिन जैसे इसको सामने रख देंगे तो उसके अंदर से भाप निकलेगी, लिक्विड जब उड़ गए, उड़ेगा, वोलेटाइल मतलब समझते हो, पेट्रोल देखा है, पेट्रोल को ऐसे रख दो तो उड़ जाता है, तो वैसे ही सेम ये जो एनेस्थीसिया होता है ऐसे रख दो तो उड़ना स्टार्ट करता है गैस बन के, ठीक है। तो ये लिक्विड को हम लोग जब पेशेंट को नाक में लगा देते हैं, कपड़े से, कपड़े के थ्रू लगाते हैं, तो क्या होता है वो धीरे धीरे गैस बन के पेशेंट के अंदर चला जाता है। तो गैस के फॉर्म में होता है नाइट्रस ऑक्साइड और वोलेटाइल लिक्विड होते हैं हेलोथेन, ठीक है, डीसल्फ्यूरेन, सीवोफ्लूरेन, आइसोफ्लूरेन और इनफ्लूरेन। इंट्रावीनस, आईवी, इंट्रावीनस मतलब आई और वी, यानी कि सीधा सीधा कहां दिया जाएगा? नस में दिया जाएगा। कौन कौन से हैं? ठीक है, thiopental sodium, etomidate, ketamine, propofol, मीथोहेक्सिटोन सोडियम। ये एग्जाम्पल्स तुम लोगों को क्या करने हैं, याद करने हैं। ओके, ये हो गया हमारा on the basis of route of administration. Classification of general anaesthesia on the basis of time duration. अगर हम टाइम ड्यूरेशन को इसमें जोड़ दें तो देखो गैस और वोलेटाइल लिक्विड, ठीक है, ये तो तुरंत ऑन the spot तुरंत ही काम करते हैं, ठीक है। जो आईवी होते हैं, इंट्रावेनस दिए जाते हैं, उसमें कुछ होते हैं फास्ट एक्टिंग और कुछ होते हैं स्लोअर एक्टिंग, धीरे धीरे काम करेंगे। स्लोअर एक्टिंग में आते हैं बेंजोडाइजेपिन्स, ओपियोइड और डिसोसिएटिव anaesthetics. तो अब कुछ नहीं करना है तुमको यहाँ पर, क्या है इनके एग्जाम्पल के साथ, ओ नाम के साथ इनके एग्जाम्पल याद करने हैं, ठीक है। लर्निंग वाला काम यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा है। अब हम लोग स्लोअर एक्टिंग होता है वगैरह वगैरह बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। कुछ तुम्हारा सेकंड ईयर में भी आएगा कोलोजी के फॉर्म में, तो वहाँ के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पर हम लोग केवल अपना क्या रखेंगे, इसको लर्निंग प्रोसेस तक सीमित रखेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा पढ़ा दूंगा तो वो तुमको क्या करेगा, बेकार है तुम्हारे लिए, टाइम भी वेस्ट करेगा। क्लियर है? तो पता होना चाहिए रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से हम इसे क्लासीफाई कर सकते हैं और टाइम ड्यूरेशन के हिसाब से क्लासीफाई कर सकते हैं। क्लियर है? चलें आगे। ओके, तो आ जाता है मेरे पास अब thiopental sodium. क्या है thiopental sodium? एक ड्रग है, एक एनेस्थीसिया। तो कैसे क्या क्या जानना है इसके बारे में हमको, देखो मैं फिर बता रहा हूं, जिसके ऊपर स्टार लगा हुआ है उन ड्रग्स के स्ट्रक्चर याद करने पड़ेंगे, कोर्स में है। जिनके ऊपर ये स्टार लगा हुआ है उन ड्रग्स के स्ट्रक्चर याद करने पड़ेंगे, अपने कोर्स में है। तो देखते हैं क्या बोल रहा है। Thiopental sodium also known as sodium pentothal, thiopental, thiopentone और ट्रेपनल। इट इज अ रैपिड, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, it is a rapid onset, तुरंत, रैपिड ऑनसेट, तुरंत काम करेगा, एकदम डालो और एकदम से काम स्टार्ट। शॉर्ट एक्टिंग, बहुत थोड़े समय के लिए काम करता है। बार्बिट्यूरेट, इसको हम लोग बार्बिट्यूरेट बोलते हैं। बार्बिट्यूरेट को बोलते हैं, अगर तुम लोग को मैं दिखाऊं बार्बिट्यूरेट क्या होता है, ये देखो डायग्राम, ये इसमें जो इतना हिस्सा है, जैसे बेंजीन होते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूं, जिनके अंदर बेंजीन होंगे उसमें बेंजीनॉइड बोल देते हैं, जिनके अंदर क्या होते हैं, बेंजीन होते हैं, उसको हम लोग बेंजीनॉइड बोल देते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारे पास बेंजीनॉइड का स्ट्रक्चर है। किसका स्ट्रक्चर है? बेंजीनॉइड का। सॉरी गलत बोल दिया, बेंजीनॉइड में जुबान पे आ रहा है। बार्बिट्यूरेट किसका स्ट्रक्चर है? बार्बिट्यूरेट का। एक्चुअली होता क्या है, बार्बिट्यूरिक एसिड होता है, तो हम फिलहाल बार्बिट्यूरेट लेते हैं। ये स्ट्रक्चर अगर कॉमन कहीं पाया जाएगा तो उनको हम कॉमनली बोल देते हैं कि बार्बिट्यूरेट्स हैं। जैसे ना कोई भी, अ, शख्स हुआ किसी पर्टिकुलर फैमिली से कि ये वर्मा फैमिली से है, ये खान फैमिली से है, ठीक है ना, ये जोसेफ फैमिली से है, तो क्या होता है करके किसी एक टाइटल उसके अंदर जितने लोग हैं उसके अंदर काउंट किया जाता है। अगर जिनके अंदर ये स्ट्रक्चर पाया जाएगा वो सब बार्बिट्यूरेट्स कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? बार्बिट्यूरेट्स। ठीक है, तो कैसे होते हैं ये? शॉर्ट एक्टिंग बार्बिट्यूरेट्स और साथ साथ में क्या है, जनरल एनेस्थेटिक। थोड़ी देर के लिए काम करते हैं, दस पंद्रह मिनट के लिए, और फिर इनका असर खत्म हो जाता है। केमिकल नेम की बात करें तो देखो स्ट्रक्चर अगर याद कर लो तो यहां से मैं तुम लोगों को बता दूं, समझा दूं नाम कैसे याद करोगे इसका। ठीक है, अच्छा इससे पहले जो चैप्टर नंबर फोर है उसमें कुछ नेमिंग वगैरह है, नेमिंग वगैरह चैप्टर है, उसमें गिनती के तीस चालीस कुछ स्ट्रक्चर हैं जो अपने कोर्स के लिए इंपॉर्टेंट है, उनका मैं अलग से एक लेक्चर लेकर के किस दिन बना दूंगा। ठीक है, फिलहाल उसके लिए ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? आओ यहाँ देखते हैं तो क्या बोल रहा है, फाइव इथाइल, यहाँ पर आ गया ये फाइव, ठीक है, हम्म, ओके, ये हो जाएगा मेरे पास one two three four five and six. तो अगर फाइव इथाइल, इथाइल में कौन आ जाएगा ये वन डैश और टू डैश, ये दो कार्बन हो गए। ठीक है, फाइव, फिर वापस फाइव पे कौन है, वापस फाइव पे ये क्या है, वन मिथाइल ब्यूटाइल, एक दो तीन चार, ये चार कार्बन है, one two three, one dash two dash three dash four dash. ठीक है, तो फाइव इथाइल, फाइव के अंदर एक और चेन लगी हुई है, वन पे क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है, यहाँ पर सी एच थ्री ग्रुप है, वन पे मिथाइल लगा हुआ है और चार है तो ब्यूटाइल, टू पे थायोक्सो एस एच है ना, ओ एच होता तो हाइड्रोक्सो और ओ एच है तो थायोक्सो, ठीक है, ओ एच है तो ये, और सॉरी एस एच है तो क्या होता है, थायो, थायोक्सो लगा जाता है। डाई हाइड्रो थायोक्सो डाईहाइड्रोपायरिमिडीन, ये जो स्ट्रक्चर है इसका, जो बार्बिट्रेट है उसका नाम दे दिया गया पायरिमिडीन। फोर सिक्स फोर और सिक्स पे कीटोन के वाले दो ऑन लगे हुए हैं तो डाई वन लगा हुआ है। बात समझ में आ रही है? तो ठीक है, तो कोशिश करना है इसको कि धीरे धीरे अब ये डाईहाइड्रोपायरिमिडीन, ये इस स्ट्रक्चर का ही नाम दिया गया है, ये पायरिमिडीन्स होते हैं ये, ठीक है ना, इनको बार्बिट्रेट बोल दिया जाता है। तो ये कॉमन सी बात हो गई है। तो ये स्ट्रक्चर तुमको क्या है, जैसे जैसे प्रैक्टिस लिख लिख के प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी ये स्ट्रक्चर इसके साथ याद होंगे नाम के साथ। क्लियर है? साथ में सोडियम अलग है और ये अलग है, तो हम लोग इसको कई बार कुछ लोग ऐसे करके, खैर छोड़ो उसको, ऐसे करके दिखा देते हैं, हमको अभी इसकी जरूरत नहीं है। एस यहाँ दिखा देना है, सोडियम यहाँ दिखा देना है। क्लियर है? तो thiopental sodium इसका केमिकल नाम या आईयूपीएसी नेम कह लो, <coughs> साथ में उसका केमिकल स्ट्रक्चर। क्लियर है बातें? चलो आगे देखते हैं। आगे क्या है, uses. It is a sole, एकमात्र anaesthesia agent used for short procedure. छोटे छोटे प्रोसीजर जो होते हैं दस पंद्रह मिनट वाले, उनके लिए हम इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। In small and large animal, छोटे एनिमल हो या लार्ज एनिमल है, दोनों में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अकेला एनेस्थीसिया ऐसा है। फॉर लार्जर प्रोसीजर, अगर प्रोसीजर हमारे पास क्या है, लार्जर है, तो additional increment of thiopental IV intravenous, तो हम लोग क्या करते हैं, प्रोसीजर अगर लास्ट चल रहा है तो बीच में क्या करेंगे, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसको क्या कर देंगे, जैसे मान लो पंद्रह मिनट है, पाँच या दस मिनट के बाद थोड़ा सा इसमें एक्स्ट्रा और डाल देंगे, ठीक है। कैन बी गिवन, दिया जा सकता है to maintain anaesthesia for a longer duration of time. बीच बीच में इसको हम थोड़ा थोड़ा क्या करते रहेंगे, क्वांटिटी उतनी देनी होती है, ज़्यादा दे देंगे तो ओवरडोज हो जाएगा, उतनी देनी होती है बीच बीच में, मान लो हर दस मिनट के बाद थोड़ा सा देना है, हर दस मिनट के बाद थोड़ा देना है, तो उससे क्या एक लॉन्गर ड्यूरेशन हम लोग थोड़ा सा मेंटेन कर सकते हैं अगर करने की कोशिश करें इससे तो। अदरवाइज लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए कुछ और भी एनेस्थीसिया आते हैं, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। बात समझ में आ गई है। It is also use as anti convulsants. Convulsant मैंने बताया था क्या होती है, ऐंठना, जो हाथ पैर ऐंठते हैं उस केस में भी काम होता है। It also induce hypnosis. Hypnosis मतलब सम्मोहन, आप सम्मोहित हो जाओ, हिप्नोटाइज हो जाओ तो क्या होता है, आप जाग रहे हैं, काम भी कर रहे हैं, आपको लेकिन ऑर्डर कोई और कर रहा है, आप किसी और के डायरेक्शन पे काम कर रहे हैं, आपकी खुद की सोचने समझने की क्षमता खत्म हो गई है, लेकिन आप जाग रहे हैं, आप सोए नहीं है। That is called hypnosis और सम्मोहन। तो ये भी इंड्यूस करता है, अगर उसे खा लो तो ऐसी अवस्था आ जाती है। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज कंडीशन, कैसे इस, किस इनकी स्टेबिलिटी कब तक रहती है, किस कंडीशंस में रहेगी और कैसे इनको स्टोर करें। तो कह रहा है आफ्टर रिकॉन्स्टिट्यूशन। आफ्टर रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है, तुम लोगों को बच्चों पता होगा, ए, जो मेडिसिन के पैकेट्स आते हैं, ठीक है ना, इनके अंदर एक वाइल होती है, इस वाइल के अंदर क्या भरा होता है, इस वाइल के अंदर मेडिसिन होगी पाउडर के फॉर्म में। किसके फॉर्म में? पाउडर के फॉर्म में। और साथ में ही इसके क्या होता है, एक पानी की बोतल होती है, पता है, हाँ याद आ गया। इसको इसमें मिला देते हैं और फिर सॉल्यूशन बना लेते हैं। तो जब हमने सॉल्यूशन बना लिया मिला करके, उसके बाद आफ्टर रिकॉन्स्टिट्यूशन, बात समझ में आ रही है, उसके बाद हमें इसे स्टोर करना है फ्रिज के अंदर दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड में, तो ये चौबीस घंटे तक सही सलामत बना रहता है। अगर हमने इसे रूम टेम्परेचर पर छोड़ दिया, ऐसी कमरे के अंदर रख दिया है, तो केवल ये छः घंटे तक ठीक रहेगा, उसके बाद इसकी काम करने की क्षमता खत्म हो जाती है। फिर कह रहा है सॉल्यूशंस ऑफ थायोपेंटल पाउडर, ठीक है, for okay solutions of thiopental powder for solution, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, फॉर इंजेक्शन, ठीक है, solutions of thiopental powder for injection must be prepared. अगर पाउडर है, जिस जैसे पाउडर है उसको अगर हम उसको प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो तुरंत तुरंत फ्रेश प्रिपेयर किया जाना चाहिए। प्रिपेयर फ्रेश, तुरंत का तुरंत। कैसे प्रिपेयर करना है? फ्रेश प्रिपेयर करना है। And must be used rapidly, तुरंत उसको इस्तेमाल कर लेना है, ठीक है। अगर सॉल्यूशन अनयूज्ड रह गया है, इस्तेमाल नहीं कर पाए हैं, लिख लें अनयूज्ड रह गया है, इस्तेमाल नहीं कर पाए हैं, तो 24 our must be dispose, तो उसको हम लोग 24 घंटे में फेंक देना है, इस्तेमाल नहीं करना है, वो खराब हो चुका है, पेशेंट को नुकसान पहुंचा सकता है। क्लियर है बातें?
टाइप्स ऑफ फॉर्मुलेशन किस किस रूप में पाया जाता है, इंजेक्शन के रूप में आता है, पाउडर के रूप में आता है, सॉल्यूशन के रूप में आता है, ठीक है। ब्रांड नेम की बात करें तो थायोसोल, पेंटोन, थायोजेक्स, पेंटोथल और एनेस्थल। क्लियर है? ये तो सबको हर किसी में पढ़ना ही पढ़ना है हमको। बढ़े आगे, गुड। कीटामाइन हाइड्रोक्लोराइड, इसके आगे भी स्टार लगा हुआ है, मतलब इसका केमिकल स्ट्रक्चर हमें देखना है, ठीक है। कीटामाइन हाइड्रोक्लोराइड क्या होता है ये? Ketamine hydrochloride is a prescription medicine, ठीक है। प्रिस्क्रिप्शन मतलब बिना प्रिस्क्रिप्शन के इसको हम नहीं दे सकते। देखो ये जो जनरल जनरल टर्म है ना, सब में लगा सकते हो जब एग्जाम में आएगा। जितने भी, अ, सी एन एस या जितनी मेडिसिन होती है जनरली क्या होती है, खासकर जो ये पढ़ रहे हैं एनेस्थीसिया वाली, ये प्रिस्क्राइब्ड होती हैं, डॉक्टर लिख के देगा, खुद से तो आप ले नहीं लोगे ना, तो that is called prescription medicine है। यूज्ड एज सेडेटिव, पता ही है क्या होता है sedative, and for diagnostic, sedative for diagnostic and surgical procedure. देखो मैंने क्या कहा था, सर्जिकल तो बात समझ में आ रही होगी कि पेशेंट का ऑपरेशन होना है। डायग्नोस्टिक, अगर हमें किसी पेशेंट की जांच करनी है, मान लो कई बार ऐसा होता है, अ, कैंसरस सेल वगैरह हो जाते हैं अंदर के टिश्यू की तरफ, तो हमें अंदर सिरिंज डाल के कट करके निकालना होता है। उस केस में भी हम लोग क्या है, इन मेडिसिन को दे देते हैं, और जब हम अपनी सिरिंज या कोई कट लगाते हैं पेशेंट की बॉडी में <clears throat> जिससे कि उसको बहुत ज़्यादा पेन ना हो। तो डायग्नोस्टिक मतलब कई बार जरूरी नहीं हर बार ऑपरेशन के लिए हम उसे, अ, हल्का सा, अ, बेहोशी जैसा, अ, करें उसे। कई बार कुछ जांचें भी ऐसी होती हैं जिसके अंदर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स बॉडी के अंदर डाले जाते हैं या कहीं बॉडी में कट लगाए जाते हैं जांच वांच करने के लिए, तो उस केस में भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। Ketamine hydrochloride may be used alone, अकेले भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दूसरे मेडिकेशन के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Ketamine hydrochloride belongs to a class of drug called general anaesthesia. Okay, ये तो ऑब्वियसली बात है। देखो मैंने कहा ना कुछ पॉइंट मैं लिख रहा हूं यहाँ पे बड़े कॉमन कॉमन से हैं कि उसके केस में भी लिख सकते थे कि इससे पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था thiopental sodium is a class of drugs belongs to general anaesthesia, है ना। जब नाम के साथ क्वेश्चन आ जाएगा तुम्हारे पास एग्जाम में तो ये लाइन कॉमन है, सब में जोड़ सकते हो, ये इस तरीके से हर ड्रग्स में ये लाइन जोड़ सकते हो। तो ये बड़ा कॉमन सेंस के साथ चलना है कि एक्स्ट्रा अगर चार पांच नंबर, जैसे कि तुम्हारा क्वेश्चन जिस हिसाब से जिस नंबर का आएगा उसमें कितने मार्क्स या कितने, सॉरी जिस मार्क्स से आएगा उसमें क्या-क्या पॉइंट हम एक्स्ट्रा जोड़ दें जो सही भी हो और सब में चल जाएं। ये दिमाग लगाकर ही तुमको पढ़ाई करनी है। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, chemical name and structure. Chemical structure हमको दिखाई दे रहा है, आगे देखते हैं क्या बोल रहा है। टू पर टू क्लोरोफिनाइल, टू पर यानी कि ये हो गया मेरे पास वन, ये आ गया टू, टू पर ये फिनाइल ग्रुप है, ये ग्रुप कौन सा है, फिनाइल ग्रुप है, ठीक है। और इसी पर, इसी के वन और डैश और टू डैश, टू पे क्या लगा हुआ क्लोरो, टू पर टू क्लोरोफिनाइल है, टू पर ही मिथाइल अमीनो, ठीक है ना, टू पर ही ये आ गया मिथाइल लगा हुआ है और ये क्या है, अमीन है, दिस इज अमीन और ये मिथाइल, ठीक है ना, दिस इज फिनाइल और टू पे क्लोरो आ गया। Cyclohexane, this is cyclohexane, one पे वन ये कीटोन लगा हुआ है, उसके लिए वर्ड लगता है वन, हाइड्रोक्लोराइड साथ में क्या है, एच सी एल है। तो इस तरीके से इसकी क्या हो रखी है, नेमिंग हो रखी है। बात समझ में आ रही है। यूजेस की बात करें, it is use as anaesthetic agent, common है, सबको पता, वही पढ़ रहे हैं। It is also used for inducing anaesthesia, anaesthesia को इंड्यूस करने के लिए बिफोर यूजिंग जनरल एनेस्थीसिया। इसको हम लोग कई बार क्या करते हैं, एनेस्थीसिया इंड्यूस करने के लिए शुरुआत में इस्तेमाल करते हैं। और it combined with muscle relaxant if skeletal muscle relaxation is needed. अगर इस मसल्स को रिलैक्स करने की जरूरत है तो हम लोग उसके साथ भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। It is used with visceral pain desensitizing agent. Visceral मतलब बॉडी के अंदर के जो जब <coughs> कट लगते हैं बॉडी में तो उसमें जो पेन होता है, ठीक है, उन एजेंट्स के साथ भी इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं। If the surgical process involve visceral pain, अगर सर्जिकल प्रोसेस में हमारे बॉडी के जो अंदर ऑर्गन्स हैं, विजरल कहा जाता है उनको, तो उनको कट करने पर अगर उनको दर्द बहुत ज़्यादा होने वाला है ऐसा लगता है, तो उस केस में भी हम लोग उस पेन वाले मेडिसिन के साथ इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज की बात करें, it should be stored in tightly close container in dry and well ventilated places, should be stored at two to eight degree centigrade. Formulation की बात करें तो ये लिक्विड सोल्यूशन के रूप में मार्केट में अवेलेबल है। ब्रांड्स की बात करें तो अंकित, केटामिन और केटालार के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। तो बात समझ में आ रही है किसका क्या काम है। काफी सारी चीजें कॉमन है, उन कॉमन चीजों को निकाल लेना है, ठीक है, कॉमन चीजों को पकड़नी है जिससे कि तुम्हारा जो लर्निंग प्रोसेस है थोड़ा कम हो जाए। और हर किसी चीज को रटोगे बैठ के तो दिक्कत आएगी। जो कॉमन लगता है कि अच्छा ये सब में लिख सकते हैं उसको निकाल लो, और जो दो चार पॉइंट बिल्कुल अलग-अलग हैं हर ड्रग्स में उनको भी अलग कर लो और फिर अपना खुद से क्वेश्चन का आंसर क्रिएट कर सकते हो। propofol शॉर्ट एक्टिंग है, medication that result in a decreased level of consciousness and lack of memory. Result इसकी वजह से होता क्या है, डैट रिजल्ट, इसकी वजह से ये रिजल्ट, इसका रिजल्ट क्या आता है, decrease in level of consciousness, हमारा कॉन्शियसनेस डिक्रीज हो जाता है, सोचने समझने की क्षमता हमारी कम हो जाती है, और लैक ऑफ मेमोरी, जब हम याद करते हैं चीज़ों को वो चीज़ भी हमको याद जल्दी नहीं आती है, ठीक है। It is used as starting and maintaining of general anaesthesia. इसका मेन काम क्या है, एनेस्थीसिया को स्टार्ट करवाना कि पेशेंट के अंदर एनेस्थीसिया का वर्क स्टार्ट हो और उसको लंबे समय तक मेंटेन करके रखने में हम इसको क्या करते हैं, यूज करते हैं। It is given by injection into veins, IV दिया जाता है, इंट्रावीनस है। Its maximum effect takes about two minutes, दो मिनट के अंदर टू ऑकर, इफेक्ट दिखाने में दो मिनट दिखाता है, और लास्ट, लास्ट मतलब रहता कब तक है, रहता है फॉर फाइव टू टेन मिनट, पाँच से दस मिनट के लिए ये अपना असर दिखाता रहेगा। तो इसमें स्टार नहीं है तो इसका जो ये स्ट्रक्चर है this is not in course, course में नहीं है, बट क्योंकि इसका केमिकल नाम, ये नाम हमारे कोर्स में है जो कि याद करना पड़ेगा, तो डायरेक्ट याद करने में थोड़ी दिक्कत आएगी, तो मैं इसको समझा देता हूँ कैसे हो जाएगा। देखो ये है one two three four five and six, तो टू एंड सिक्स पर डाई लग गया, दो है, और आइसोप्रोपाइल है ना, एक दो और तीन, प्रोपाइल ग्रुप है, तीन होते तो क्या होता है, प्रोपाइल ग्रुप होते हैं, तो डाई आइसोप्रोपाइल फिनॉल, और ये ग्रुप क्या है, ओएच लगा हुआ है तो फिनॉल है। तो स्ट्रक्चर मैंने इसका इसीलिए दे दिया ताकि इसका नेम समझने में तुमको क्या रहे, आसानी रहे। क्लियर है? आगे देखते हैं, यूजेस की बात करें तो इंडक्शन ऑफ एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया को शुरुआत कराने के लिए, maintenance of anaesthesia, conscious sedation, यानी कि सेडेशन मतलब आप बेहोश रहोगे लेकिन जागे रहोगे, मतलब, अ, बेहोश कह लो या फिर, अ, कहना चाहिए कि आप होश में रहोगे बट आपकी सोचने समझने की क्षमता खत्म हो चुकी होगी, that is called conscious sedation. Can be used as convulsant, ठीक है ना, कन्वल्जेंट की तरह ये इस्तेमाल किया जा सकता है। Stability and storage condition, it should be stored in between four to twenty five degree centigrade के बीच में इसको हमें स्टोर करना है, फ्रीज नहीं करना है, ठीक है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो इंजेक्शन में, सस्पेंशन के रूप में और इमल्सन के रूप में मार्केट में अवेलेबल है। सस्पेंशन और इमल्सन समझते हो? सस्पेंशन क्या होता है? अगर पानी के अंदर रेत डाल दो और हिला दो तो जो चीज तैयार होती है, रेत अलग है पानी अलग है। तो ऐसी जब कोई मेडिसिन हम लोग तैयार करते हैं जिसमें मेडिसिन अलग और सोल्यूशन अलग रहता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सस्पेंशन बोलते हैं, ठीक है। एक होता है इमल्सन। इमल्सन हम लोग समझ सकते हैं दूध से समझते हैं। दूध किसका बना हुआ है? पानी का और प्रोटीन का। दूध किसका बना हुआ है? पानी का और प्रोटीन का। कैसे पता? दूध में नींबू निचोड़ो दूध फट जाता है, प्रोटीन अलग और पानी अलग, ठीक है ना। लेकिन हम लोग कहते हैं कि जब तक फटा फटता नहीं है दूध तब तक हमको दोनों चीजें एक ही लगती हैं। क्लियर है? तो इमल्सन कुछ इसी टाइप से होते हैं, ठीक है, दो चीजों के मिलके बने होते हैं लेकिन हम उसे पहचान नहीं सकते कि दो चीजों से मिलके बना हुआ है। सस्पेंशन में दिख जाएगा, सस्पेंशन में दिख जाएगा कि हाँ दो चीजों से मिलके बना हुआ है। ब्रांड की बात करें तो डिप्रीवेन और प्रोपोवेन के नाम से मार्केट में अवेलेबल है ये। क्लियर है? तो नेक्स्ट लेक्चर आने वाला हमारा सेडेटिव एंड हिप्नोटिक्स पे, ठीक है। तो इसको लेक्चर्स को अच्छे से देखना है, पढ़ना है और चीजों को समझना है। अगर कोई टर्म्स और टर्मिनोलॉजी क्लियर नहीं है तो उसको कहीं ना कहीं से सोर्स लगा करके उसको ढूंढने की कोशिश करें। अदरवाइज मेरे को कमेंट्स कर सकते हैं तो मैं उसको क्या करूंगा, दूर करने की कोशिश करूंगा। और एक चीज बता दूं मैं, चैप्टर नंबर जो हमारा था इनऑर्गेनिक फार्मास्यूटिकल्स, उसमें एक्चुअली मेरे पास जो सिलेबस था उसमें वो चीज़ नहीं थी, उसमें एक टॉपिक छूट गया है, ठीक है। <clears throat> वो मेरे सिलेबस में, मतलब जो मेरे पास सिलेबस, सिलेबस था उसमें नहीं था, इस वजह से छूट गया।
तो उसको मैं कवर करवा दूंगा बाद में, उसके लिए परेशान ना होना, ठीक है। जो मैंने पढ़ा दिया है फिलहाल उसको पढ़ते चलो साथ साथ में, ठीक है। और एक चीज इस बार से मैं, मेरे को बता देना, एक तो जो लेक्चर में ये दे रहा हूं ये वाले नोट्स मैं डालूंगा, और दूसरा जो मेरे पास ओरिजिनल मेरा जो वर्ड वाला नोट्स होते हैं वो मैं डालूंगा। आपको कौन से नोट्स बेटर लग रहे हैं, ठीक है, कौन से नोट्स बेटर हैं, लेक्चर वाले या वो वाले, तो मैं वही नोट्स फिर नेक्स्ट टाइम से आपको प्रोवाइड करवा दिया करूंगा, ठीक है ना। इस बार मैं नोट्स के लिए दो लिंक डालूंगा, दोनों लिंक को डाउनलोड करना और मेरे को पक्का बताना कि कौन से वाले नोट्स के फॉर्मेट आप चाहते हो, एक ये लेक्चर वाले जो मैं यहाँ पढ़ा देता हूँ वो वाले, या जो दूसरा वाला होगा जो मेरा ओरिजिनल रहेगा वो वाला। बात समझ में आ रही है? बात बाकी तो आपको पता ही है क्या करना है, पढ़ाई करनी है, रिवाइज करना है, रिवीजन करना है। क्या करना है? रिवीजन। देखो रिवीजन ही करना है, मैं बता दूं अल्टीमेटली ये जो चैप्टर्स हैं बिना रिवीजन के बार बार याद किए बिना कवर नहीं होने वाले हैं। क्लियर है? तो क्या करना है? पढ़ाई करनी है, चीजों को बार बार रिवाइज करना है, कोशिश करो लिख करके उसको एक बारी प्रैक्टिस पक्का करो। Clear? Okay, all the best.